देखिए पैसे का सदुपियों कैसे होता है आपके द्वार पर कोई अत्थी आए और पेट भर भोजन करें आजकर लोगों के घर में चार मेहमान आ जाते हैं तो कुछ लोगों की आखें चड़ जाती हैं रे आगए खाने के लिए लेकर मुझे इस बात की खुशी है कि गौरी गोपाल आश्रम में सुवह से साम तक लगभग तीस हजार लोग परड़े भोजन करते हैं और मैं अपना सवभाग्य मानता हूं कि भगवान ने मुझे इसकार के लिए नियुक्त किया है और यहां द्वार पर आया कोई भी थी भूखा नहीं जाता है सवेर 8 वजे से रात्री के 12 वजे तक 11 वजे तक रसोई चलती है दो बजे भी कोई आए तो पेड़ भर भोजन मिलता है और गरम भोजन मिलता है और अच्छी क्वालिटी का मिलता है बाजार में जो भोजन 100 रोपे ठाली का है वो यहां आपकी फ वहां बड़े बड़े ट्रस्ट हैं बड़े बड़े लोग जोड़े हैं करोड़ पती अरब पती लोग द्योग पती लोग जोड़े हैं यहां तो केवल यह दास आप लोग जो सहयोग कर देते हैं उसी के बलपर आज पूरे भारत देश की सबसे बड़ी रसोईों में एक इस रसोई में तो केवल आप लोगों का जो सहयोगाता है उसी से सेवा और अन्यदान की सेवा मेरे बच्पन का सपना था कि मैं बढ़ा होकर अन्य छेत्र चलाऊंगा ठाकुर जी ने वह एक्षा मेरी पूरी कर दी देखी अन्य छेत्र चल रहा है कोई भी मुझे बच्पन से भोजन कराने में बड़ा अच्छा लगता था लोगों को खेलाना पेट भर देखो बच्पन की एक्षा थी उस्ठाकुर जी ने पूरी की इसलिए मैं से कारे को भगवान की कृपा मानकर इश्वर की आग्या मानकर करता हूँ कि ये काम तो भगवान का है उन्होंने हमें औ आपको निमित बना रखा हज्जारों संत आते हैं पेट भर भोजन करते हैं अच्छा लगता है कि चलो हम किसी काम आ रहे हैं किसी के काम आ रहे हैं तो आप लोग भी आप भी अपनी बेटी बेटा पोता पोती दादा दादी माता पिता पूर बजों के नाम से एक दिन का अ अन्यदान से जुड़ो कि आपकी रोटी ये साधु संत खाएं और आपसे भी ये पुन्य का कार्य हो। तो आप भी एक दिन का सहारा संतों को भोजन देकर अन्यदान से जुड़ें। रसोई सेवा से जुड़ें। यहां रसोई चलती है। सुबह से साम तक कितनी लोगों ने प्रशाद पाया गौरी गोपल भगवान की रसोई में। प्रशाद अच्छा लगा आपको या नहीं। किस-किस को अच्छा लगा प्रशादी। सब की सेवा किसी के लिए मना है क्या यहां पर। ना यहां पर जात ना पात ना उंच ना नीच सब एक साथ भोजन प्रशाद ठाकुर्जी कर लेते हैं। कोई भेद भाव नहीं है यहां। किसी से एक रुपए शुलक नहीं है। एक सी विवस्था सब के लिए है। कोई यहां अमीरी गरीब नहीं देखी जाती है कि गरीब को अलग व्यवहार करें यहां और अमीर को अलग। एक साथ सब लोग लाएने में लगकर प्रशाद लेते हैं और स्रद्धा से ठाकुर्जी का प्रशाद गिरण करते हैं। अन्यदान से बड़ा कोई दान नहीं है मेरी मां। आप भी एक दिन की रसोई बटवाना हज्जारों लोग प्रशाद पाते हैं और वो भक्त लोग प्रशाद पाते हैं जो भगवान का दर्शन करने आते हैं। भगवान का दरसन करने आए हैं तो भगवान के लिए आए हैं उन भगतों को भोजन कराना आपके द्वारा ये पुन्नी का कारे